जय श्री कृष्णा दोस्तों, KRISHNA IS HAPPINESS बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो ये आपके लिए, कैसे आप अपने जीवन में नीरसता या depression या डार्कनेस दूर कर सकते हैं और किस तरीके से अपने जीवन में हैप्पीनेस खोज सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, सपोर्ट करते रहिए जैसे आप लोग कर रहे हैं, उसका अति आभार है। नोटिफिकेशन बेल अवश्य पुश कर दिया करिए ताकि मेरे द्वारा पोस्ट किए गए वीडियोज़ आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। वीडियोज़ अगर अच्छे लगे तो आप उनको शेयर अवश्य कर दिया करिए ताकि और दो या चार पाँच लोगों का हेल्प हो सके, जिनको अपने जीवन में पर्सनल consultations लेनी है, अपने दशा के बारे में, फ्यूचर के बारे में, उनके जीवन में क्या चल रहा है, क्या प्रॉब्लम्स हैं, उन चीज़ों के निपटने में आप मुझे बहुत आसानी से संपर्क कर सकते हैं। मेरे नंबर्स वीडियो में फ्लैश होते रहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिए रहते हैं, आप मुझे ईमेल के थ्रू संपर्क कर सकते हैं। इतना ध्यान रखिएगा बंधुओं, पर्सनल consultations Paid होती हैं। तो जो ये depression की स्थिति है, ये डार्कनेस की स्थिति है, ये नीरसता की स्थिति है, या कई बार अनिभिज्ञता की स्थिति है, या कई बार लेजीनेस की स्थिति है, हमको पता नहीं चलता है कि हम क्यों लेथार्जिक हैं, क्या वजहें हैं, वो भी इस वीडियो में आपके लिए कवर होगा और उससे आप बेटरमेंट पा पाएंगे। तो जो ये एक unhappiness की भी स्थिति फिर बाद में जाके निकल के आती है भाई, जब बट नेचुरल है, किसी भी प्रकार का आदमी के मन में कोई, अ, डार्क थॉट रहेगा, depression रहेगा, किसी चीज़ों के बारे में चिंता रहेगी, तो उसके मन में आनंद तो देखिए नहीं विकसित होगा ना, ना आनंदित वो रहेगा। उसकी वजह से कई बार फ्रस्ट्रेशंस हैं, कई बार अपनी चिंताएं हैं, लेजीनेस है, लेथार्जी है, ये सारी चीज़ें उनके जीवन में आ जाती हैं। तो देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट प्लैनेट इस विषय में जो हम लोग बात कर रहे हैं वो है सूर्य देवता, सन। सन देखिए सारे प्लैनेट्स को लाइट या ऊर्जा प्रदान करने वाले हैं। वो सूर्य देवता जो हैं वो बीज हैं, आप ये मान के चलिए ब्रह्मांड के बीज के रूप में भी उनको आप लिया जा सकता है। आप अगर हमारे सनातन धर्म में देखेंगे तो सूर्य को दिन में जो है ब्रह्मा की संज्ञा दी गई है, मॉर्निंग में, दिन में उनको संज्ञा दी गई है, अ, विष्णु जी की, अ, शाम के समय उनको संज्ञा दी गई है शिव की। तो उनमें तीनों गुण जो हैं समाहित हैं, उनको जुड़े हुए हैं वो धर्म से सूर्य देवता। अब धर्म से जुड़े हुए हैं, इसका मतलब है उनके अंदर जो है पॉजिटिवनेस है, फेथ है, ऊर्जा है, भाग्य है, सूर्य देवता जुड़े हुए हैं हमारे जीवन में स्वास्तिक से। स्वास्तिक देखिए हमारे जीवन में ऊर्जा, आनंद, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, इन चारों का प्रतीक निकल के आता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं अपनी तरफ से, आप सन के बारे में जब पढ़ेंगे डिटेल में तो ये सारी चीज़ें निकल के आएंगी और बहुत सारी चीज़ें निकल के आएंगी। सूर्य देवता जो है हर प्रकार की डार्कनेस को दूर करने वाले प्लैनेट माने जाते हैं। उनका संबंध उषा से है। मॉर्निंग में जो होता है ना, जब सवेरे हो रही होती, सूर्य निकलने वाले होते हैं, तो उषा जो है उनकी धर्मपत्नी मानी जाती हैं। ये कोई अलग धर्मपत्नी नहीं है, ये छाया और संज्ञा का ही रूप है। आप उसको इस तरीके से लेके चलिएगा। जो सूर्य देवता हैं देखिए उनका जो राशि है हमारे काल पुरुष की कुंडली में वो फिफ्थ हाउस में लियो है। फिफ्थ हाउस भविष्य को शो करता है, फ्यूचर को शो करता है। वहां पे भी हमको पता चलता है कि सूर्य जो है वो आगे की तरफ मूवमेंट वाले प्लैनेट हैं। हमारे जीवन में एक फ्यूचरिस्टिक अप्रोच शो करते हैं, एक हैप्पीनेस शो करते हैं, एक आशा शो करते हैं। इसलिए भी वो उनको जोड़ा जाता है इन चीज़ से कि भाई हम अपने जीवन में डार्कनेस को दूर कर पाए। डार्कनेस को दूर करने वाले माने ही गए हैं वो, दिन में भी और रात में भी। रात में कैसे? रात में इसलिए क्यों? क्योंकि वो अग्नि का भी प्रतीक है। जिस समय में ये बात हो रही है या जिस समय की ये बात मैं उठा के लेके कर रहा हूं, उस समय रात में देखिए अग्नि से दिए और ये सब वगैरह जला करा करते थे। तो सूर्य का जो प्रतीक जो अग्नि है वो रात में भी काम आती है। तो इसलिए सवेरे और रात में भी जो हमको उजाला या प्रकाश प्रदान करते हैं वो सूर्य देवता ही हैं। धर्म से जुड़े हैं, फ्यूचर से जुड़े हैं, स्वास्तिक धर्म अर्थ काम मोक्ष से जुड़े हुए हैं, हर प्रकार की हैप्पीनेस से जुड़े हुए हैं, पॉजिटिविटी से जुड़े हुए हैं। इसलिए सूर्य देवता बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी पत्रिका में ये जानने के लिए कि किस प्रकार से हम अपने जीवन में ये depression जैसी स्थिति, डार्कनेस जैसी स्थिति, लेथार्जिक या unhappiness को हम कैसे दूर कर पाएं। ये एक वास्तविकताएं हैं जिनको हम अगर अपने जीवन में अपनाएंगे तो उससे हमारा बेटरमेंट होगा, या जिसके लिए आप यूज करना चाहते हैं उसके लिए बेटर होगा। अब देखिए जैसे सूर्य का बारह घरों में बैठना और किस प्रकार से हम अपने जीवन में डार्कनेस या unhappiness को या लेथार्जी को या depression को दूर कर सकते हैं। फर्स्ट हाउस में बैठे हैं, जीवन में कुछ सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनिए। आपके अंदर क्या कला है, आपके अंदर कोई आर्ट है, आपके अंदर कोई टीचर वाले गुण हैं, काउंसलर वाले गुण हैं, आपके अंदर क्या है किसी भी तरीके का। आप अपने बॉडी को यूज़ करके लोगों के लिए एग्जाम्पल सेट करना चाहते हैं कि भाई बहुत अच्छी हेल्दी बॉडी है, बॉडी बिल्डर हैं, व्यायाम करते हैं, ये करते हैं, तो एक खुद एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं। ये एक तरीके से depression दूर करने के तरीके हैं कि आप सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनिए। आपके पास क्या ऐसी चीज़ है कि आप लोगों के लिए टीचर, गाइड, मेंटर, एक उनके लिए रोल मॉडल बन सकते हैं अपने स्वयं को लेके। जीवन में जब सूर्य फर्स्ट हाउस में बैठा है और हमको किसी भी प्रकार का depression है, किसी भी प्रकार के एडवेंचरिज्म की तरफ हम जा सकते हैं। आप कौन सा ऐसा एडवेंचर वाला काम करते हैं? कोई आप बंजी जंपिंग करते हैं, कोई आप डाइविंग करते हैं, क्या करते हैं? आपके अंदर क्या ऐसी चीज़ है जो आपको वो दूर करेगी ये unhappiness मोमेंट्स को आपकी लाइफ में? कॉम्पिटिटिव हैं आपके नहीं है, आप किस चीज़ में कॉम्पिटिटिव रहना चाहते हैं ये आपको देखिए। करियर के लेके आप कितना सजग हैं, करियर में आप जीवन में आगे अपना मोमेंटम, ये कई ऐसी चीज़ें हैं। जैसे मैंने बताया सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनना है, आपकी क्या इंपॉर्टेंस है आप वो बना लीजिए। किसी प्रकार का एडवेंचरिज्म की तरफ चले जाइए, करियर ग्रोथ की तरफ आप अपने जीवन में चले जाइए, कोई रोल मॉडल बनिए किसी चीज़ के लिए, कोई टीचर बनिए, कोई मेंटर बनिए, कोई ऐसे व्यक्ति बनिए कि लोगों को ये सुझाव देने वाले हैं। सुझाव किस चीज़ का देंगे आप, वो आप अपने अंदर विकसित करिए। ये आपकी depression और unhappiness इन चीज़ों को दूर करने वाली बनेगी। खुद को कॉन्फिडेंट करने के लिए पर्सनालिटी इन्हांसमेंट वाले काम करिए। आपको बोलना सही नहीं आता, आपको दिखते सही नहीं है, आप उसके ऊपर वर्क करिए। कई बार कई लोगों के लिए ये depression के कारण होते हैं, कहीं ये unhappiness के कारण होते हैं, तो अपने ऊपर काम करिए। वो काम करने से आपके जीवन में एक शुभता या हैप्पीनेस या जो एक अच्छी फीलिंग है आपके जीवन में वो आएगी। लोगों को कोई रास्ता दिखाने का काम करना है आपको, आप उनके लिए रास्ता इस तरीके से बना रहे हैं कि जैसे खुद वो अगर खराब स्थिति में है तो वो अच्छी स्थिति में चलने लग जाएं। आपके अंदर ऐसा कौन सा गुण है? आप कोई, आप कोई हीलर हैं, डॉक्टर हैं, टीचर हैं, गाइड हैं, क्या हैं आप? इंस्पिरेशन किस चीज़ की आप उनको दे सकते हैं? Astrology में आपको इंटरेस्ट है, फ्यूचर में आपको इंटरेस्ट है, उन चीज़ों को लेके आप आगे बढ़ सकते हैं। तो फर्स्ट हाउस में सन बैठा है तो कई चीज़ें ये शो करता है कि जिसको आप अपना के अपने जीवन में अगर किसी भी प्रकार का depression है या unhappiness है या लेथार्जी है या डार्कनेस है, आप उनको दूर कर सकते हैं। इसमें आपको स्वयं को निखारने, निखारना भी आता है। जैसे मैंने कहा पर्सनालिटी, कोई किसी के कोई फेस में कोई प्रॉब्लम है, किसी को कुछ लग रहा है, किसी के हेल्थ में इश्यूज है, आप उस चीज़ को बहुत ताकतवर करिए और एक रोल मॉडल बनिए, आपके जीवन में ये सारी चीज़ें दूर हो जाएंगी। तो ये depression का कारण भी हो सकते हैं और यहाँ से दूर करने की स्थिति भी आपको मिल जाएगी। जब फर्स्ट हाउस में सन बैठा है, वो आपको बताएगा कि कौन सा तरीका है जिससे कि आप depression से या किसी भी प्रकार के अपने जीवन में अंधेरे से बाहर निकल सकते हैं। फर्स्ट हाउस में सन बैठा हुआ और देखिए ये बताता है कि भाई आप स्पिरिचुअली किस प्रकार से एक्टिवेटेड हैं। क्यों? क्योंकि फर्स्ट हाउस धर्म से कनेक्टेड है, सूर्य धर्म चक्र से कनेक्टेड हैं, वही धर्मा को आगे बढ़ा रहे हैं, एक तरीके से आप यूं कह सकते हैं। तो आप स्पिरिचुअली कितने एडवांस्ड हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट हाउस में बैठा हुआ सन आपको धर्मवान करता है, एक ग्रैटिट्यूड, एक हम्बलनेस लेके आता है। ये भी आपके कई प्रकार के depression दूर करने में सहायक होगा। वैसे भी फर्स्ट हाउस में सन बैठा हुआ लोगों के ऊपर बॉसिंग की प्रवृत्ति देता है, तो यहाँ पे एक ग्रैटिट्यूड, एक हम्बलनेस, एक स्पिरिचुअलिटी का एंगल अगर आ जाता है तो बहुत अच्छा है। अपने साथ वक्त बिताना, अपने प्रिय लोगों के साथ वक्त बिताना, घर के फर्स्ट हाउस में सन बैठा हुआ है, आपके depression को दूर करेगा, कई प्रकार के आपके unhappiness मोमेंट्स को दूर करेगा। तो कई चीजें मैंने आपको बताई हैं। अगर आपका सन फर्स्ट हाउस में बैठा है और आप किन्हीं कारणों की वजह से depression में हैं तो आप उसको किस प्रकार से दूर कर सकते हैं, कौन-कौन सी चीजें अपने जीवन में अपना सकते हैं। सन आपका सेकंड हाउस में बैठा हुआ है और आपके जीवन में किसी भी प्रकार की डार्कनेस या depression है तो आप उसको कैसे दूर कर सकते हैं। पैसा कमा के, रिसोर्सेज बढ़ा के, भाई ये एक depression या डार्कनेस दूर करने का तरीका है आपके जीवन में। किसी भी प्रकार की पब्लिक स्पीकिंग है, कोई राइटिंग है, कोई नॉलेज है, कोई ओरेटरी स्किल्स हैं आपके अंदर, वो डेवलप करिए। कोई पोएट है, कोई राइटर है, कोई आर्टिस्ट है, कोई क्रिएटिवनेस है, इन सारी चीज़ों को लेके सेकंड हाउस में आपका सन बैठा हुआ है, आप उन depressions को दूर करने के लिए लोगों से पूछें कि आप क्या करें। फैमिली में समय बिताएं, फैमिली के साथ समय बिताएं। सेकंड हाउस में सन बैठा हुआ है, वहीं से आपको तरीका मिलेगा, वहीं से आपको हैप्पीनेस मिलेगी। पैसा बढ़ाना, कुल खानदान, इनके लिए काम करना, साथ में काम करना, अच्छा भोजन, यहाँ पे कभी किसी व्यक्ति को अच्छा भोजन मिल जाए तो वो अपने सारी तकलीफ या परेशानियों से दूर हो सकता है। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सेकंड हाउस में सन बैठा है, आपका कॉज ऑफ हैप्पीनेस क्या हो सकता है? कई बार good food if you get, तो हर प्रकार का आपके लिए बढ़िया हो सकता है, क्योंकि सेकंड हाउस खाने से भी संबंधित है। तो सेकंड हाउस जितना भी क्रिएटिविटी है, राइटिंग स्किल है, ओरेटरी स्किल्स है, आप बोलने में कैसे हैं, आप बोलने के लिए क्या करते हैं, आप कुछ लिख रहे हैं, आपके अंदर कोई आर्टिस्टिक टैलेंट है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताता है कि ये सारी चीज़ें आपको depression या unhappiness वाले मूवमेंट्स को आपकी लाइफ में दूर करने में सहायक रहेगी। फैमिली के साथ इन्वॉल्व होना, जैसे मैंने पहले बताया, पैसे कमाना, भाई किसी आदमी को पैसे बनाना, पैसे में वृद्धि करना, वो भी उसके लिए एक तरीका है। वो आदमी सोच रहा हमारे जीवन में क्या है, हम कहाँ जाएं, कैसे क्या करें, काम वो कर रहा है, लेकिन जितना पैसे, रिसोर्सेज, उन चीज़ों में वृद्धि होती रहेगी, उतना उसके जीवन में एक आनंद घर करता रहेगा, क्योंकि यही उसका स्केड्यूल है जीवन का, आनंद पाने का। घर, परिवार, पैसा, अच्छा बोलने वाले लोग हों, अच्छे संबंधी हों, ये इस तरीके की चीज़ों से वो depression से बाहर आ सकता है। सेकंड हाउस में बैठा हुआ सन व्यक्ति को कभी-कभार बहुत, अ, स्पेकुलेशंस की तरफ भी ले जाता है, वो भी एक बाहर निकलने का तरीका है। भाई किसी भी तरीके का कोई एडवेंचरिज्म है, कोई स्पोर्ट्स को लेके है, स्पेकुलेशंस को लेके है, स्टॉक्स को लेके है, उसमें इंटरेस्ट लेना, उसको सीखना और उसमें आगे बढ़ना भी इनके लिए अच्छा होता है। तो सेकंड हाउस से रिलेटेड जितनी चीज़ें आप करेंगे उतना आप जीवन में ये depression से दूर होते चले जाएंगे। तो अब आपके एक और भी पॉइंट मैं यहाँ पे बता दूं आपको, आपके पत-, पत्रिका में सेकंड हाउस में सन बैठा हुआ है। अब मान लीजिए वहां पे सेकंड हाउस में सन के साथ फोर्थ हाउस का लॉर्ड भी बैठा हुआ है, तो फोर्थ हाउस के लॉर्ड की चीजें करने से भी आपके जीवन में depression दूर होंगे। अब फोर्थ हाउस की कौन सी चीजें हैं वो आगे मैं अभी आपको वीडियो में बताता हूं। तो इस तरीके से भी आप एक जज कर सकते हैं कि हमको unhappiness जीवन में या depression दूर करने का क्या तरीका हो सकता है। यहाँ पे एक और भी बात है, साइन भी बहुत महत्वपूर्ण है। सन सेकंड हाउस में बैठा हुआ है मान लीजिए, और वो यहाँ पे बैठा हुआ है कैप्रिकॉन साइन में, इसका मतलब हो गया वो धनु लगन है और नाइन्थ हाउस का लॉर्ड होके सेकंड हाउस में बैठा हुआ है। तो यहाँ पे फादर भी इन्वॉल्व हो जाते हैं। जो फादर बात कह रहे हैं, जो जिस तरीके का वो हमें ज्ञान, शिक्षा, गुरु दे रहे हैं, धर्म दे रहा है, वो सारी चीजें भी हमको depression दूर करने में सहायक होंगी। क्यों? क्योंकि सन धनु लगन के लिए नाइन्थ हाउस का लॉर्ड होके सेकंड में बैठा है, तो धर्म, फादर, गुरु, स्पिरिचुअलिटी, ये सारी चीजें भी हमको मदद करेंगी हमारी depression को दूर करने में। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। जिस घर का वो लॉर्ड है और जहां पे बैठा हुआ है वो सारी चीजें भी सहायक हो सकती हैं आपको depression दूर करने में। कोई प्लैनेट साथ में बैठा हुआ है वो भी उसके साथ पॉजिटिव ला सकता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे सेकंड हाउस में सन के साथ किसी की पत्रिका में मरकरी बैठा हुआ है, तो दोस्त, यार, मित्र, बंधु, ये सारी चीजें भी उनको मदद कर सकती हैं depression से या unhappiness से दूर लाने के लिए। ये एक तरीका हो सकता है व्यक्ति का। अब जैसे धनु लगन का ही उदाहरण ले रहे थे और यहाँ पे सन के साथ मरकरी बैठा हुआ है, तो काम, प्रोफेशन, करियर, लाइफ पार्टनर, क्योंकि सेवेंथ हाउस का भी लॉर्ड होता है यहाँ पे Mercury, life partner, business, travelling, ये सारी चीजें जुड़ जाएंगी। सन सेकंड में तो बैठा है, वो अपनी तो एजेंडा बता रहा है कि आपका लोगों के साथ बात करना, फैमिली में इन्वॉल्व रहना, पैसा कमाना, ये सारी चीज़ें आपको जीवन में अच्छा खाना, लग्जरी, कंफर्ट, इनको बनाना, ये सारी चीज़ें आपको depression से निकालेंगी। लेकिन और कौन सी चीज़ें निकाल सकती हैं वो भी मैंने आपको एड ऑन करके बताया। सन यहाँ पे आपके चार्ट में थर्ड हाउस में बैठा हुआ है, तो किस प्रकार से आप अपने जीवन में depression या unhappiness को दूर दूर कर सकते हैं। देखिए, थर्ड हाउस कम्युनिकेशन का है, कोऑर्डिनेशन का है, राइटिंग का है, स्पोर्ट्स का है, किसी भी प्रकार का आप मान के चलिए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड साइड भी है ये, हमारा शॉर्ट ट्रैवल्स भी है। किसी आदमी को कोई शॉर्ट ट्रैवल है कि घूम आया कहीं जाके, उनकी वो चीज़ें दूर हो गई, उसके कोई अच्छे मित्र हैं, राइटिंग में है, किसी प्रकार के कोई आर्टिस्टिक टैलेंट में है, सिंगिंग, डांसिंग, किसी भी प्रकार का उसको कोई स्किल आती है, आपको कौन सी स्किल आती है जो आप कर पाएँ अपने जीवन में, वो आपको depression दूर करने में सहायक होगी। आपको अगर नहीं आती है कोई चीज़ें, तब आप हो सकता है जीवन में आप अपने आप को उपयोगी ना माने, उसी की वजह से कई बार प्रॉब्लम हो। क्यों? क्योंकि आपके अंदर कोई स्किल नहीं है, कोई टैलेंट नहीं है, तो कई बार वो भी हमको डार्कनेस की तरफ पुश करता है। कोई डिटर्मिनेशन, विल पावर ही नहीं हम बना पाते हैं ना किसी चीज़ के लिए। आप स्पोर्ट्स में अच्छे हैं, किसी क्रिएटिविटी में अच्छे हैं, राइटिंग में अच्छे हैं, क्या नॉलेज है आपके अंदर, कम्युनिकेशन में अच्छे हैं, लोगों को अच्छी तरीके से मैनेज कर लेते हैं, अच्छे एक लीडर हैं, ये सब आपको depression दूर करने में मदद करता है। यहाँ पे जीवन में आप इंफॉर्मेशन कौन सी ले रहे हैं, कितनी ले रहे हैं, क्या आपके पास नॉलेज है, ज्ञान है, आप कैसे ऑब्जर्वर हैं, आप जीवन में हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं, ट्रैवलर अच्छे हैं, अच्छे मित्र हैं, एक कंपटीशन की आपके अंदर भावना है, तो आप अपने जीवन में जो ये depression हैं और जो हैप्पीनेस है, इन सब चीज़ों को जो आपके ये जीवन में Depression हैं और unhappiness है, डार्कनेस है, उसको आप आसानी से दूर कर सकते हैं। ये तरीके हैं आपको, आपके भाई बहन आपको मदद कर सकते हैं इस चीज़ में। और कभी कभार ऐसा भी होता है कि भाई भाई बहन ही हमारे प्रॉब्लम का कारण है, तो और भी मैंने चीज़ें वहाँ पे बताई हैं। आप किसी स्पोर्ट्स में हैं, क्रिएटिविटी में हैं, ट्रैवल्स में हैं, लोगों को कोऑर्डिनेट करना जानते हैं, इंडिविजुअल एक साम्राज्य खड़ा करना चाह रहे हैं, ये सारी चीज़ें भी तो दूर कर रही हैं। लेकिन हाँ, बहन भाई भी हैं जिनके पास आप सपोर्ट के लिए जा सकते हैं, आप सपोर्ट के लिए। यहाँ पे थर्ड हाउस में सन बैठा हुआ है किसी आदमी का, किसी व्यक्ति का, अगर Depression या जीवन में डार्कनेस है तो वो और कैसे आपको कर सकता है। देखिए, थर्ड हाउस से हर प्रकार का आनंद आता है। यहाँ पे मैरिज, यहाँ पे हमारा क्लोजनेस, फिजिकल जिसको कहा जाए सेटिस्फैक्शन, वो भी हमको depression से दूर करने में सहायक होता है। यहाँ पे अपने लाइफ पार्टनर का साथ हो जाना, वो भी आपको यहाँ पे इन चीज़ों से दूर करेगा। जो डार्कनेस है लाइफ की, एडवर्टीजमेंट में है आप, किसी प्रकार के मीडिया लाइन में है, सिंगर, गाना, उसमें सब चीज़ें आती हैं। यहाँ पे आप पॉलिटिक्स में हैं, आप एडमिनिस्ट्रेशन में हैं, वो चीज़ें आपको मदद करेंगी depression में दूर, उससे दूर जाने में, किसी भी प्रकार के लाइफ में डार्कनेस को दूर करने में। तो सन थर्ड हाउस में बैठा है, आपको पता है कि हमारे जीवन में लाइट, हमारे जीवन में उजाला, हमारे जीवन में जो एक एक्टिविटी सेंटर है वो यहाँ से निकलेगा, थर्ड हाउस से निकलेगा। हमारे कोई अच्छे मित्र हैं, हमारे कोई अच्छे भाई बहन हैं, हम ट्रैवल करके अब हमको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती, हम इंडिपेंडेंट इंडिविजुअली अपने आप को ग्रो कर रहे हैं एज अ लीडर। हम बहुत बढ़िया राइटर हैं, हम बहुत बढ़िया ऑर्गेनाइजर हैं, हम बहुत बढ़िया कोऑर्डिनेटर हैं, हम बहुत बढ़िया जीवन में लोगों को मैनेज कर लेते हैं, हमको ये स्किल्स हैं या हमारी कोई हॉबीज़ हैं, हैबिट्स हैं, ये सारी चीज़ें आपको मदद करेंगी अपने जीवन में किसी भी प्रकार के Depressions को फाइट करने में। ऐसे आदमी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन पॉइंट्स को फॉलो करके वो अपने जीवन में आनंद ला सकता है। सन अगर आपके चार्ट में फोर्थ हाउस में बैठा हुआ है और किसी भी प्रकार के bad phases, darkness, lethargy, unhappiness या depression से होके आप निकल रहे हैं, आपको पता है अब आपका सीड हैप्पीनेस का कहाँ पे है। फोर्थ हाउस में सन बैठा है माता जी के द्वारा। अब कई लोगों को माता जी के साथ ही कोई प्रॉब्लम हो सकती है जीवन में, तो लेकिन फोर्थ हाउस में सन बैठा है, you know how to cure yourself. कुछ लोगों के साथ जीवन में ऐसा हो सकता है जहां पे उनकी जीवन में माता जी के साथ ही ट्रबल हो, बड़ा दुर्भाग्य है वो एक तरीके से, लेकिन उसमें फिर और सौ तरीके हैं, प्रॉपर्टी को लेके, साइकोलॉजी, इनर क्लेंजिंग को लेके, उसमें आपका स्पिरिचुअलिटी आता है, अकल्ट आता है, Astrology आता है। भाई ऐसा व्यक्ति अंदर से जीवन में ये सारी चीजें पढ़ के अपने आप को हैप्पीनेस की तरफ बदल सकता है। जीवन में उसके पास एक अच्छा घर हो, बड़ा घर लेना, बड़ी प्रॉपर्टी, बड़ी गाड़ियां, ये उनके depression को दूर कर सकता है। फोर्थ हाउस में सन बैठा हुआ है, वो खुद ही देखेंगे, हाँ उनके मन में ऐसा होगा कि भैया बड़ा घर हो जाए तो जो जीवन में एक डार्कनेस है या कोई स्लोनेस है वो दूर हो जाए। ये एक फैक्ट है। माता जी के द्वारा कोई साइकोलॉजी है, कोई वो चीज़ें हमको मदद करेंगी, स्पिरिचुअलिटी मदद करेगी, Astrology मदद करेगी। They are good at politics also. भाई उनका अगर मन है कि हम कुछ जीवन में समाज के लिए करें, फोर्थ हाउस में बैठ के, और वो पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं या किसी ऐसी चीज़ में इन्वॉल्व हैं जिससे वो समाज को सुख पहुंचा पा रहे हैं, कोई भी ऐसा काम उनको आता है, वो हीलर हैं, डॉक्टर हैं, राइटर हैं, गाइड करते हैं किसी को, एस्ट्रोलॉजर हैं, तब ये वाली सारी चीजें उनको depression दूर करने में मदद करेगी। उनको वो हैप्पीनेस मूवमेंट कहां से क्रिएट करेंगे, ये मैं उनको जीवन में बता रहा हूं। करियर के ऊपर फोकस कर रहे हैं, बच्चों के ऊपर फोकस कर रहे हैं, घर के ऊपर फोकस कर रहे हैं। फैमिली फोर्थ हाउस में अगर सन बैठा हुआ है तो बट नेचुरल है, वहीं से हमको सुख की प्राप्ति भी होगी। हमारा घर, परिवार, बच्चे जो भी इन्वॉल्व हैं उन चीज़ों से लेके हमारा हर प्रकार का जो ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो हमको अंदर से स्ट्रॉन्ग करते हैं, अंदर से हम उन सब्जेक्ट्स की बात नहीं कर रहे हैं कि हाँ हमने साइंस पढ़ लिया, कॉमर्स पढ़ ली और हमारे जीवन में वो हमको नौकरी दिलवाने में, पैसा दिलवाने में, काम दिलवाने में मदद कर रहे हैं वो वाले, वो नहीं। अब हमारे अंदर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम कोई भागवत, पुराण, शास्त्र, Astrology, अकल्ट, साइकोलॉजी, इन चीज़ों को पढ़ रहे हैं, किसी प्रकार का कोई मेडिटेशन, कोई चक्रा हीलिंग, हम इन चीज़ों में पड़े हुए हैं अगर, तो वो हमको हैप्पीनेस की तरफ ले जाएगी, वो डार्कनेस दूर करेगी। किसी आदमी के पास अच्छा घर है, कोई गाड़ी है, कभी माता जी हैं, वो आपके सोर्स ऑफ हैप्पीनेस है। आप लोगों को किस प्रकार से सुखी कर पा रहे हैं जीवन में, किस प्रकार से आप अपने लिए एक मोक्ष का रास्ता तैयार कर रहे हैं, आप किस प्रकार से अपने आप को, अ, प्योर, प्योरिटी की तरफ ले जा रहे हैं, वो भी आपकी हैप्पीनेस का कारण हो सकती है ना। अब फोर्थ हाउस में सन बैठा है, कोई आदमी ऐसा कहे कि भाई मैं वैष्णो देवी हो आया, मैं मथुरा हो आया, मैं अयोध्या हो आया, ये भी उनके लिए एक depression दूर करने का तरीका है, क्योंकि it brings them close to the reality. Sun वहां बैठा हुआ, अंदर से उसका ये निकल के आएगा कि हाँ भाई किसी धर्म क्षेत्र में, प्योरिटी में, शुद्धता में मैं रहूं अगर, तो मेरे जीवन में ये सारी चीज़ें दूर हो जाएं, मुझको घर की क्लोजनेस भी प्राप्त हो, घर के लोगों की क्लोजनेस प्राप्त हो, माँ का आशीष प्राप्त हो, ऐसे व्यक्ति को बहुत आनंद आएगा। वो धर्म के कार्य करे। सूर्य धर्म से रिलेटेड है और वो फोर्थ में बैठ गया है, तो उसको ये भी लगता है कि उसके घर वाले भी, बच्चे, परिवार, धर्म पत्नी, वो सब बड़े धर्मवान हो, तब भी वो depression से दूर जाना या हैप्पीनेस का उसके लिए ऐसे भी साधन क्रिएट होता है। फिफ्थ हाउस में अगर सन बैठा हुआ है किसी के, वो किस प्रकार से दूर कर सकता है? देखिए, फिफ्थ हाउस हम सब जानते हैं हमारी नॉलेज का है, हमारे ज्ञान का है, करियर का है, गवर्नमेंट का है, पॉलिटिक्स का है। इन सारी चीज़ों के द्वारा वो अपनी डिप्रेशंस को दूर कर सकता है। आपको पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है, किसी क्रिएटिविटी में, कोई आर्ट में, कोई सिनेमा में, कोई गाने बजाने में, किसी भी प्रकार का आपको आता है कि भाई हाँ हम ये गिटार बजा लेते हैं, हम ये कर लेते हैं, हम गाना गा लेते हैं, हम लिख लेते हैं, हम स्टोरी टेलर हैं, ये आपको हेल्प करेगा। फिफ्थ हाउस इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड है। एंटरटेनमेंट प्योर है फिफ्थ हाउस में, आप उन चीज़ों को करते हैं तो यहाँ पे आप depression या किसी भी प्रकार का डार्कनेस को दूर करते हैं। फिफ्थ हाउस मंत्र का है, पूजा का है, स्पिरिचुअलिटी का है, ज्ञान का है, आप उससे जुड़ेंगे, आप डिप्रेशंस को अपने जीवन में दूर कर सकते हैं। संतान से आपको हैप्पीनेस प्राप्त हो सकती है, वो आपका सपोर्ट हो सकते हैं। किसी भी प्रकार का ऐसा काम जो हम फ्यूचर के लिए सोच के करते हैं ना कि भाई हम आज ये काम कर देते हैं, ये कल के लोगों के लिए काम आएगा। वैसा क्या है? पेड़ लगाना, छोटी सी चीज ना, हमने यहाँ पेड़ लगवा दिया, हमने यहाँ पे दस लोगों के समूह के साथ मिलके एक पॉन्ड क्रिएट कर दिया पानी का। अब आगे लोगों को इससे मदद मिलेगी, depression दूर करने का, हैप्पीनेस का ये साधन हो सकता है ना। आप इन चीज़ों की तरफ बढ़ें। जो हमारी संतान है वो देखिए दूर कर सकती है, हमारे साथ सपोर्ट दे के। अब कई बार वही कारण बन जाए हमारे कष्ट का, प्रॉब्लम का, तो और उसी इसीलिए मैं हर घर से रिलेटेड कई चीज़ें बता रहा हूं जिससे कि आप अपने डिप्रेशंस को या जीवन में डार्कनेस को दूर कर सकते हैं। फिफ्थ हाउस किसी भी प्रकार का स्पेकुलेशंस का है, स्टॉक्स का है, गेम्स का है, हम उन चीज़ों में पढ़ सकते हैं। जिनको उसमें इंटरेस्ट है वो उसके द्वारा अपना depression या अपने unhappiness दूर कर सकते हैं। स्टॉक्स हैं, शेयर्स हैं, कभी भी इनमें जाइए, पूरी नॉलेज ले लीजिए, चेक करा लीजिए कि ये आपके लिए है भी कि नहीं, तब बढ़िएगा उस चीज़ में आगे। लेकिन वो रास्ता एक हो सकता है। किसी भी प्रकार का प्रेम, किसी चीज़ से प्रेम करना, अब वो रोमांस किसी के साथ भी हो सकता है, प्रेम किसी के साथ भी हो सकता है, भगवान के साथ, माता के साथ, बच्चों के साथ, धर्म पत्नी के साथ, पति के साथ, किसी के साथ। आप किसके साथ पैशनेट हैं, ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। यहाँ फिफ्थ हाउस में सन बैठा हुआ है, सर्च योर पैशन, आप अपने पैशन को ढूंढ लीजिए, वो पैशन आपको हर प्रकार के depression से जीवन में दूर करेगा ऐसे व्यक्ति के। लेकिन ये तरीके हो सकते हैं, ये जो मैं बता रहा हूँ, ऐसे कोई काम जिसमें राइट और रॉन्ग वाली चीज़ें आती हैं ना, वो depression दूर करने के तरीके हैं। जैसे हम ब्लॉग लिख रहे हैं, कोई ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है, ये गलत हो रही है, अपनी राय देना, एडवाइजिंग, टीचर, गाइड, इस तरीके के काम करने से भी आपके depression और ये सारी चीज़ें दूर होंगी। स्पोर्ट्स में है, इंटरटेनमेंट, मीडिया, सिनेमा, ये सारी चीज़ों में वो भी आपका है। आपके जीवन में मैंने कहा ना कि पैशन क्या है, उसको फॉलो करना लाइफ में बहुत आपको इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ें आपको depression से दूर करेंगी। तो there are set of things जो मैंने ये बताया। ये सिर्फ नहीं कि बच्चे की वजह से हमको यहाँ हो सकता है, भाई कोई हमको प्रेम करने वाला हो या हम किसी को प्रेम कर रहे हो, हम किसी ऐसे काम में लगे हुए हों जो जीवन में लोगों को गाइड करता है, ट्रेन करता है, अच्छा एडवाइस करता है, कोई गवर्नमेंट में है, किसी सेक्टर में है, नौकरी में है, हाई अचीवमेंट उसके हो रहे हैं, वो उसको depression दूर करने का एक तरीका है। पंचम स्थान जो है वो राजपद प्राप्ति का है, आगे तक जाने का है, गवर्नमेंट का है, पॉलिटिक्स का है, उन चीज़ों के इंटरेस्ट में, करियर में आगे बढ़ रहा है आदमी, इस depression और इन चीज़ों से वो दूर होता चला जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप अपना ध्येय बना सकते हैं, मंत्र, पूजा, शास्त्र, जैसे मैंने आपको इसमें बताया। सिक्स्थ हाउस में किसी की पत्रिका में सन बैठा हुआ है और उनके जीवन में डार्कनेस या depression हैं, आप किस तरीके से दूर कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, सिक्स्थ हाउस में सन बैठा हुआ है, आदमी जीवन में एक किसी भी प्रकार की सेवा भाव से वो काम कर सकता है किसी चीज़ के लिए। वो क्या, किस चीज़ की सेवा कर रहा है, एनिमल की सेवा कर रहा है, लोगों की सेवा कर रहा है, दुखियारों की सेवा कर रहा है, किसकी सेवा कर रहा है, what kind of service you are doing. Sun अगर सिक्स्थ हाउस में बैठा है और किसी कारणवश मान लिया जाए कि आपके जीवन में depression या डार्कनेस आ गई हैं, तो आप कैसे दूर कर सकते हैं, आप किस चीज़ के लिए, कॉज के लिए सर्विस प्रदान कर रहे हैं अपने जीवन में, ये ढूंढना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किसी भी प्रकार का हेल्थ रेजीम, किसी भी प्रकार का स्पोर्ट्स रिलेटेड काम, किसी भी तरीके का, ये सारी चीज़ें आपको दूर कर रही हैं ना। हेल्थ के आप किसी काम में लगे हुए हैं, आप रोज़ जिम जाते हैं, रोज़ स्विमिंग जाते हैं, रोज़ दौड़ते हैं, ये एक आपका डिसिप्लिन बना हुआ है, depression होगा ही नहीं, दूर भाग जाएगा आपके जीवन में इन सारी चीज़ों से। आप किसी स्पोर्ट्स में लगे हुए हैं, दूर भाग जाएगा उन सारी चीज़ों से। ये चीज़ें ज़रूरी हैं। सिक्स्थ हाउस में अगर सन बैठा है, यहाँ पे आप लॉ में हैं, हीलर हैं, डॉक्टर हैं, किस प्रकार से आप लोगों को मदद कर पा रहे हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी है अपने अंदर के depression या खालीपन को दूर करने के लिए। ये ये भी पॉइंट है ना कि हमारे सन सिक्स्थ हाउस में बैठा, how I am helping others, किस प्रकार से मैं दूसरों की सेवा कर रहा हूँ, कानूनी तौर पे कर रहा हूँ, हीलर के तौर पे कर रहा हूँ, एक सपोर्ट दे रहा हूँ, एक उनके लिए खड़ा हुआ हूँ हर समय ये बताने के लिए कि चीज़ों को किस प्रकार से ऑर्डर से, डिसिप्लिन से स्ट्रिक्टली करना चाहिए जीवन में, या आप उस प्रकार के व्यक्ति हैं। तो एक जीवन में बहुत परफेक्शन, एक जीवन में बहुत ऑर्डर, एक स्ट्रक्चर, ये सारी चीज़ें भी आपको depression दूर करने में, अगर आपको जीवन में depression है, अब आप अव्यवस्थित जितनी भी चीज़ें हैं उसको व्यवस्था में लाना या उसको व्यवस्थित करना depression दूर करने का कारण आपके अंदर हो सकता है। सिक्स्थ हाउस में बैठा हुआ सन आपको बताता है कि आप मेंटल, फिजिकल, हर प्रकार की स्पिरिचुअल क्या ग्रोथ कर रहे हैं अपने जीवन में, मेंटल आप दक्षता में कहाँ तक जा रहे हैं, आपको दूर कर सकता है depression. फिजिकल आप कितने स्ट्रांग हो रहे हैं, आपकी यहाँ पे जो depression है वो दूर हो सकता है। आप स्पिरिचुअलिटी में कितना आगे हैं इस चीज़ को लेके, वो आपके depression को दूर कर सकता है। कितने कॉम्पिटिटिव हैं, क्या फाइटर हैं आप, आप डेली रूटीन को फॉलो करते हैं कि नहीं करते अपने जीवन में, ये सारी चीज़ें आपको depression को दूर करने में सहायक हो सकती हैं। सिक्स्थ हाउस की बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे मैंने आपको बताया है, कोई डॉक्टर है, कोई आर्मी में है, कोई स्पोर्ट्स में है, कोई किसी प्रकार के ऐसे काम में लगा हुआ है जिसमें लोगों की वो किसी तरीके से मदद कर सकता है, उनको व्यवस्थित कर सकता है जीवन में। जीवन में यहाँ पे उन चीज़ों को क्रिटिसाइज कर सकता है सिक्स्थ हाउस में बैठा हुआ सन, जो कि गलत है, और उनके लिए आवाज उठा सकता है, काम कर सकता है उनके लिए। अगेन ये आपके जीवन का एक ध्येय बन जाता है, एक एस्पेक्ट बन जाता है, और वो आपके जीवन को मायने भी देता है। हर प्रकार के depression और इन चीज़ों को दूर करने का आपका साधन भी बन जाता है। तो सिक्स्थ हाउस में बैठा हुआ सन ये भी शो करता है। कई बार हमारे मामा, ये सारे परिवार जो होते हैं वो हमारा साथ देते हैं, कई बार वो कारण भी बनते हैं हमारे depression का। सिक्स्थ हाउस में अगर सन बैठा हुआ है, और कई बार देखिए गवर्नमेंट, पॉलिटिक्स, इनमें व्यक्ति जाना चाहता है, वो उनके depression दूर करने का, एक डार्कनेस दूर करने का तरीका हो सकता है। भाई उसको किसी तरीके से सेवा करनी है यहाँ पे, तो यहाँ पे इस तरीके से भी सेवा कर सकता है ना कि कहीं कोई ऊंचे पद पे आ गया, ऊंचा मंत्री बन गया और लोगों की वो मदद कर रहा है। यहाँ पे मैं उदाहरण आपको दूंगा तो आप समझ जाएंगे और अच्छे तरीके से। जो लेडी डायना है उनके भी सिक्स्थ हाउस में सन बैठा है, जो अब उनका तो खैर स्वर्गवास हो गया एक्सीडेंट में, उनके भी जो है वो सिक्स्थ हाउस में सन बैठा हुआ था। तो मैंने आपको बताया ना, दूसरों की सेवा करना, दूसरों के बारे में करना और एक बहुत ऐसा, ऐसे काम करना जिससे कि हम लोगों की मदद कर पाएँ, उनको समझ पाएँ, ये जीवन को अपने बड़े ऑर्डर में, स्ट्रक्चर में लाइफ को रखना, ये किसी को ये पसंद होता है अपने जीवन में, किसी को पावर, किसी को पोजीशन, किसी को स्पोर्ट्स, किसी को एथलेटिज्म, ये सारी चीज़ें उनको इन चीज़ों से दूर निकाल सकती हैं। हेल्थ पे ध्यान रखना किसी व्यक्ति का एक डोमेन हो सकता है कि भाई ऐसा व्यक्ति अपनी हेल्थ के ऊपर ध्यान रखे, बाहर निकल जाएगा इन सब चीज़ों से। सेवेंथ हाउस में सन बैठा हुआ है, आप को कौन सी चीज़ें अपने जीवन में depression दूर करने में सहायक हो सकती हैं? ट्रैवलिंग, आनंद लेना, हर प्रकार का लेजर इसमें आ जाता है, उसमें सेक्सुअल, फिजिकल आनंद हर प्रकार का आ जाता है। आपके पास घर है, मकान है, गाड़ी है, घोड़ा है, जो भी है आपके पास, वो चीज़ें आपकी हैप्पीनेस को बढ़ाती हैं। मैरिज अच्छी हुई, पार्टनरशिप्स अच्छे, बिजनेस किसी को कोई किसी कोई बिजनेस के द्वारा अपनी इन चीज़ों को दूर कर लेता है। लॉन्ग ट्रैवल्स, विदेश, फॉरेन, ये सारी चीज़ें उनके हैप्पीनेस का कारण बनती हैं, आनंद का कारण बनती है। व्यक्ति पूछे कि हमको depression है, लेथार्जी है, डार्कनेस है, कैसे दूर हो सकती है? मैरिज से, हर प्रकार के आनंद लेने से, हर प्रकार का आप जीवन को यूं कह दीजिए फॉरेन से रिलेटेड चीज़ें हैं, मैरिज से रिलेटेड चीज़ें हैं, पार्टनरशिप, बिजनेस, ये सारी चीज़ें हमको आनंद प्रदान करेंगी। आप लोगों से बाहर जाके मिलिए, लोगों के लिए अवेलेबल रहिए। सेवेंथ हाउस में सन बैठा हुआ है और हमको depression है, हम कैसे दूर करेंगे? एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस के द्वारा हम बाहर के लोगों से मिलेंगे, बाहर के लोगों के विचार सुनेंगे, मिलना जुलना बढ़ा देंगे, अपने आप को बाहर के लिए प्रेजेंटेबल करेंगे, कोई इंटरटेनमेंट का साधन करेंगे, किसी भी प्रकार का हम अपने आप को ऐसा साधन प्रदान देंगे जो हमको मन को अच्छा लगता है, लेकिन जो बैलेंस्ड हो, धर्म युक्त हो। यूं नहीं कि हमको अच्छी तो बहुत चीज़ें लग सकती हैं जो कि आउट ऑफ द वे जाके भी शो होती हैं, तो वो आपको पतन की तरफ लेके जाएंगी, ना कि आपको सही रास्ते या हैप्पीनेस की तरफ लेके जाएंगी ना। तो बैलेंस रखना जीवन में बहुत ज़रूरी है। ये नहीं है कि सेवेंथ हाउस में अब गुरुजी बता रहे हैं कि अपने चीज़ में लेजर आनंद लेना है, फिजिकल प्लेजर लेने हैं, तो चले मार अपना दुनिया में फिर खोजा भी नहीं करने। अपने जीवन में वो एक सोर्स हो सकता है लीगली, अपने जो आपका लीगली वेडेड आप पार्टनर है उनके साथ की मैं बात कर रहा हूं, वो एक साधन हो सकता है। हर प्रकार का एंजॉयमेंट, उनके साथ घूमना, लोगों से बात करना, कुछ ऐसे काम करना जिससे बाहर के लोग आपको पहचाने, वो किसी भी प्रकार का कोई एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में आप काम करते हैं या आपको कुछ ऐसी कला है जिससे आप बाहर पहचाने जाएं किसी चीज के द्वारा। आपके अंदर कोई भी कला हो सकती है, वो एक्टिंग हो सकती है, वो गाना हो सकता है, कोई ड्रामा हो सकता है, थिएटर हो सकता है, पेंटिंग हो सकती है, कोई बिजनेस एक्यूमन हो सकता है आपका, या आपके अंदर इस प्रकार की होती है कि भाई ये व्यक्ति दूसरों को हमेशा इक्वली ट्रीट करता है जीवन में। यह आपके अंदर एक तरीका हो सकता है हैप्पीनेस पाने का कि हर आदमी को लॉफुल तरीके से देखना है। एक जिसको यूं कहा जाए ना कि हाँ हम इनकी भी रिस्पेक्ट करेंगे, इनकी भी रिस्पेक्ट करेंगे, इक्वल रिस्पेक्ट जो गारंटी करता है और करवाता है लोगों के द्वारा, उसके लिए भी ये बहुत अच्छा है। ये एक साधन बन सकता है ना इन चीज़ों ऐसे व्यक्ति के लिए। सातवें स्थान में देखिए सन जो है वो माधुरी दीक्षित जो हमारी जो एक्ट्रेस थी उनके बैठा हुआ था। और सेवेंथ हाउस में आप समझ सकते हैं एक एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस, फॉरेन इन्फ्लुएंस, बाहर के लोगों से मिलना, किसी भी प्रकार का कोई बिजनेस सेटअप, घूमना फिरना, आनंद लेना, प्रेजेंटेबल रखना अपने आप को किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी रूप में बाहर के लोगों को के लिए उपलब्ध रहना, उन चीज़ों से भी देखिए वो हो सकता है। पैसा कमाना, seventh house is of desire. आपके कौन सी डिजायर्स हैं जो आप पूरा करना चाहते हैं, उन डिजायर्स के द्वारा आप अपने हैप्पीनेस को क्रिएट कर सकते हैं या आप उनकी तरफ बढ़ सकते हैं। आप बढ़ सकते हैं कि नहीं? सौ डिजायर्स आदमी की होती हैं फॉर एग्जाम्पल, आप कौन सी डिजायर की तरफ बढ़ सकते हैं? आप फॉरेन में जाना चाहते हैं, बिजनेस जाना चाहते हैं, आप किसी ऐसी लाइन में जाना चाहते हैं जो आपको फेमस बनाए। देख लीजिए आपके चार्ट में अगर वो है, बिल्कुल उस चीज़ को फॉलो करके आप आगे बढ़ जाइए कि आप जीवन में, दुनिया में, समाज में, फॉरेन में, वर्ल्ड में किसी प्रकार का अपना प्रेजेंस बना पाएंगे। सेवेंथ हाउस में सन बैठा हुआ इस प्रकार से आपकी हैप्पीनेस का कारण बन सकता है। एट्थ हाउस में अगर सन बैठा हुआ है किसी के भी चार्ट में, वो आपको क्या सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन या हैप्पीनेस देगा? देखिए, किसी भी प्रकार का रिसर्च, अकल्ट, एस्ट्रोलॉजी, कोई भी ऐसा काम जो हमको भगवान की तरफ लेके जाता है, डीपनेस की तरफ लेके जाता है, गहराई की तरफ लेके जाता है, ये सारे काम हमको एक हैप्पीनेस या बल प्रदान करेंगे, व्यक्ति को ना ताकत प्रदान करेंगे, हमारे जीवन के डर को दूर करेंगे, भय को दूर करेंगे। एट्थ हाउस में बैठा हुआ सन को कमजोर मत मानिए, वो वहां की लाइट शो कर रहा है, वो बता रहा है कि आप इन्वेस्टमेंट्स में हैं, आप बैंकिंग में हैं, इंश्योरेंस सेक्टर में, आप वो वाले सारे काम करके भी आनंद ले सकते हैं ना, वो आपके हैप्पीनेस का कारण बन सकता है। आप कुछ ऐसे लोगों के लिए काम कर रहे हैं जिनके लिए यही सारे काम होते हैं, कुछ मृत्यु से जुड़े, कुछ इनहेरिटेंस से जुड़े, कुछ बैंकिंग से जुड़े, कोई लोन से जुड़े, कुछ इंश्योरेंस से जुड़े, कोई सीक्रेटिव काम, कोई रिसर्च, कोई पीएचडी, कोई गुरु, कोई टीचर, कोई मेडिटेशन, कोई योगा, ये सारी चीजें एट्थ हाउस में बैठा हुआ सन बताता है कि आपके हैप्पीनेस का कारण बन सकता है। कुछ ऐसी चीजें जो नहीं चल रही हैं और उसको चलाने में इंटरेस्ट लेना, अच्छा ये वाला प्रोजेक्ट नहीं चल रहा, मैं इसमें जाऊं और इसको मैं चला दूं, इसको वर्किंग में ले आऊं, तो क्या मेरे लिए ये बढ़िया होगा? ये वाले काम आपको दूर करेंगे। तो इस तरीके के कामों को देखिए और खोजिए, वो आपको जीवन में सोर्स ऑफ हैप्पीनेस है। आपके सोर्स ऑफ पर्पस भी देखिए, वो बन सकते हैं। इन लॉज, एट्थ हाउस हमारे इन लॉज का है, कभी हमारे इन लॉज हमको हैप्पीनेस प्रदान कर सकते हैं, आनंद प्रदान कर सकते हैं, कभी कभार वही हमारे लिए प्रॉब्लम बन सकते हैं। तो दूसरी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, यहाँ वेलनेस सेंटर खोल लिया, एक्टिविटी अकल्ट है, इन सारी चीज़ों में आप जा सकते हैं। एट्थ हाउस हमारे जीवन में कई प्रकार के ऐसी एक्टिविटीज़ का भी है जो आनंद लेके, भाई लाइफ पार्टनर के साथ हम अपने जीवन में उसका आनंद ले रहे हैं, उसमें सेक्सुअल एक्टिविटीज़ भी आती हैं, उनके साथ जीवन में बातचीत भी आती है, हमें उनसे बातचीत करने में हमारी हैप्पीनेस है। कई लोगों के साथ देखिए ये भी हो सकता है, कई बहुत अलग जाके, बहुत रिमोट जाके छुप के काम करने में उनको आनंद आता है, वही उनके हैप्पीनेस का सोर्स हो सकता है। दुनिया से दूर रहें, कोई ऐसा काम कर रहे हैं, अलग आनंद उनके लिए वही हैप्पीनेस है। लोगों के बीच में रहना उनके लिए depression है, ये भी हो सकता है। दुखी, कष्ट, परेशानी में आए हुए लोगों के लिए काम करना, उनकी आवाज बनना, उनके लिए फाइट करना, ये आपके जीवन में हैप्पीनेस का साधन हो सकता है। ये आपके डार्कनेस को दूर करने का तरीका हो सकता है। Depression, जाइए इन चीज़ों में। बहुत कोई इंटेंसिव राइटर हैं जो आप लिखते हैं, जैसे रहस्यमयी राइटर होते हैं ना, और ऐसा लिख के बाहर निकाल के रखते हैं कि वो कहते हैं भाई क्या बात है। या ऐसे इंटेंस <clears throat> कामों को करने वाले कई लोग हैं, कोई जिसको कहता है ना कि भाई ये बात करेंगे तो ये ऐसी डिबेट करेंगे कि कोई जीत नहीं सकता है इनके साथ। ऐसी नॉलेज जो वो कलेक्ट कर रहे हैं, उनको कई तरीके की सीक्रेटिव नॉलेज कलेक्ट करना पसंद है। कोई ऐसा शास्त्र ग्रंथ पढ़ने उनको वो ले रहे हैं, हजारों नॉलेज उनके अंदर है, ये उनके लिए हैप्पीनेस का कारण बन सकता है। एट्थ हाउस में सन बैठा हुआ है अमिताभ बच्चन जी का एक एग्जाम्पल, और उससे भी आप कई चीज़ें समझ सकते हैं कि सन एट्थ हाउस में बैठा हुआ है, इट इज़ नॉट बैड, वो आपके लिए अच्छा नहीं, ये नहीं है कि ख़राब है। कहाँ कहाँ से आप हैप्पीनेस क्रिएट कर सकते हैं वो बताता है। कई चीज़ों को, पुरानी चीज़ों को नई तरीके से चलाना, बहुत लंबे समय तक चलाते रहना, लोगों के लिए काम करना। यहाँ पे अगर एक सिर्फ छोटा सा उदाहरण लें तो यहाँ पे लोगों को आनंद देने के लिए काम कर रहे हैं वो। हुई ना वही बात। एक और उदाहरण मैं लूँ अगर, तो मुझे याद है जहाँ तक नेल्सन मंडेला जी का भी जो है एट्थ हाउस में सन है। सब जानते हैं नेल्सन मंडेला को कि उन्होंने अपने जीवन में क्या किया है। नाइन्थ हाउस में अगर सन बैठा हुआ है किसी के चार्ट में, किस प्रकार से वो depression से दूर जा सकते हैं। हर प्रकार की नॉलेज, फिलॉसफी, ज्ञान, गुरु, टीचर, फॉरेन, इन सारी, ये सारी चीज़ें आपको depression से दूर कर सकती हैं, हैप्पीनेस की तरफ ले जा सकती हैं। कुछ ऐसे काम जीवन में जो हमारे घर परिवार को जोड़े रखने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं ना, कि भाई हम, हमारा ऐसा काम है कि हमारे परिवार में ये होता था वो बंद हो गया, लाओ अब हम वो शुरू कर दें भाई, फिर से हम अपनी पुरानी लेगेसी को लौटा लाएं। कई लोग उससे हैप्पीनेस पा लेते हैं। कई लोग अपने जीवन में तीर्थ है, फॉरेन है, क्योंकि ये नाइन्थ हाउस उससे भी रिलेटेड है। कोई तीर्थ है, कोई फॉरेन है, स्पिरिचुअल पिलग्रिमेजेस हैं, वहाँ जाना, आनंद लेना अपने जीवन में इन इस इन सारी चीज़ों से, उससे अपने आप के लिए हैप्पीनेस क्रिएट कर सकता है। पिता की सुनना, गुरु बनना, लोगों की मदद करना, सोशल कॉज के लिए काम करना, धर्म पे रहना अपने जीवन में, कोई आउटडोर एक्टिविटीज़ में शामिल होना, जीवन में कई प्रकार के आनंद अपने लिए क्रिएट करना और हमेशा फ्यूचरिस्टिक रहना लाइफ में, कल ये होगा, परसों ये करेंगे, नरसों ये करेंगे, मतलब रोज़ कुछ नया जीवन में करते रहना आगे बढ़ने के लिए, ये हैप्पीनेस का तरीका हो सकता है। लॉ में कोई टीचर है, कोई गुरु है, कोई फॉरेन से रिलेटेड है, कोई इस तरीके के काम करने वाले लोग भी देखिए यहाँ हो सकते हैं। कोई ऐसे काम में लगा हुआ है जिसमें नित्य विक्ट्री चाहिए, उदाहरण के तौर पे वो किसी स्पोर्ट्स में भाग लेता है और रोज क्रिकेट खेलने जाता है, चेस खेलने जाता है और वो रोज जीतता है, फॉर एग्जाम्पल वो जीत जाता है, उसके लिए एक हैप्पीनेस का कारण बन जाता है। Depression दूर करने का ये एक तरीका उसके जीवन में हो सकता है लाइफ में। तो कई तरीके के ऐसे काम हैं जहां पे वो अपने आप को एक विजय स्थापित करने के लिए, चाहे वो कोई जॉब हो, कोई बिजनेस हो, कोई टीचर स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा है, स्टूडेंट उसके अच्छे निकल गए लाइफ में, ये उसके लिए बहुत एक बढ़िया हो सकता है। धर्म में फिलोसफी, अपने व्यूज रखना, अपने एक समूह को तैयार कर लेना अपने जीवन में, जैसे कहते हैं ना, एक, एक तरीके से सोचने वाले लोग क्रिएट हो गए। नाइन्थ हाउस में सन बैठा हुआ है, ये भी एक अपना depression दूर करने का तरीका हो सकता है। कोई किसी भी तरीके का आउटडोर एक्टिविटीज़ वगैरह में भी पार्ट लेना यहाँ पे। लेकिन यहाँ बहुत ज़रूरी है धर्म, रीति, नीति, नियम पे चलना। ऐसे व्यक्ति के लिए ये भी एक हैप्पीनेस का कारण है। आउट ऑफ द वे जाके बहुत प्रॉब्लम उसको हो सकती है। तो रीति, नीति, नियम, लॉ, ये सब चीज़ों को पालन करना, ट्रेडिशन को पालन करना, पिता, गुरु, इन सब चीज़ों की आज्ञा का पालन करना, एक चीज़ को सिस्टमैटिक ढंग से करना, एक चीज़ को हमेशा पॉजिटिव लेके करना, एक चीज़ को हमेशा जो है एक ऑप्टिमिस्टिक, एक फ्यूचरिस्टिक अप्रोच लेके अपने जीवन को जीना, जो भी पॉइंट हो रहा है, कोई रिश्ता है अच्छा चलेगा, मान लिया ना, जैसे ये रिश्ता कैसा चलेगा, कोई नाइन्थ हाउस में सन बैठा हुआ है किसी के, अच्छा चलेगा, ये लड़का पढ़ाई में कैसा निकलेगा, अच्छा निकलेगा, उनका ये शब्द होना चाहिए, ये उनके लिए हैप्पीनेस का एक स्रोत है। बाकी मैंने आपको बताया कि किन किन चीज़ों के द्वारा वो हैप्पीनेस अपने जीवन में क्रिएट कर सकते हैं। ये मत भूलिएगा वहाँ कौन सा साइन है, वहाँ कौन से प्लैनेट साथ में बैठे हुए हैं, कौन से घर का भी लॉर्ड है वो भी बता सकता है। अब मान लीजिए वृश्चिक लगन है, टेंथ हाउस का लॉर्ड हो के सन अगर नाइन्थ में बैठा हुआ है तो करियर भी जुड़ जाएगा ना, कि उसका करियर अगर बहुत अच्छा हुआ तो जीवन में वो depression से हुआ या किसी भी प्रकार के डार्कनेस से वो दूर रह सकता है। अगर आपकी पत्रिका में सन टेंथ हाउस में बैठा हुआ है तो यहाँ पे आपको किस प्रकार से depression या डार्कनेस से दूर कर सकते। देखिए पॉलिटिक्स, अथॉरिटी, पावर, पोजीशन, इन सब चीज़ों में जाके आपको ये सब चीज़ें नहीं महसूस होंगी। लोगों के लिए काम करना, समाज के लिए काम करना, धर्म के लिए काम करना, यहाँ पे, यहाँ पे जीवन में नॉलेज लेते रहना, इंफॉर्मेशन, ज्ञान, एक अच्छे ऑब्जर्वर बनना, ट्रैवलर, आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे आनंद प्राप्त करवाएगा। फॉरेन रिलेटेड कोई भी वर्क हो, काम हो, सन टेंथ हाउस में बैठा हुआ है, आपको हैप्पीनेस प्रदान कराएगा। यहाँ पे हर प्रकार का घूमना फिरना, चीज़ें खरीदना, बड़ा साउंड करना, अपने आप को एक विजय जिसको कहा जाता है ना, वो क्रिएट करना अपनी लाइफ में हर एक चीज़ को लेके, बड़ा घर, बड़ा मकान, बड़ी गाड़ी, ये सारी चीज़ें इनको बहुत हैप्पीनेस प्रदान करेंगी। इनका ये नाम है, इनका ये यश है, ये सारी चीज़ें भी देखिए। हाँ, प्लस ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में हार्ड वर्क करना बहुत अच्छा, ये उनके लिए एक हैप्पीनेस की स्थिति है भाई, कि भाई हाँ आदमी को क्यों depression में नहीं, ये depression में क्यों है, काम करते नहीं, कोई लेजी पड़े हुए हैं। अब वो आदमी अगर हार्ड वर्क कर रहा है, 18 घंटे काम कर रहा है, सन टेंथ हाउस में बैठा हुआ है, तो काहे का depression और काहे की डार्कनेस। वो चीज़ कोई पॉलिटिकल, कोई किसी भी प्रकार का गवर्नमेंट, कोई बड़े पद, अथॉरिटी, डिसिप्लिनरी, किसी ऐसी पोजीशंस में हो जहाँ पे ऑर्डर दे रहे हो उन लोगों को, किसी को ये सब depression दूर करने के तरीके हो सकते हैं। भाई they can be liking that, तो वो वहां पहुंच गया तो किस प्रकार का उनके जीवन में डार्कनेस, लेथार्जी या depression आएगा, उसके लिए तो आनंद ही आनंद रहेगा। यहाँ पे फादर के साइड बात करना, क्योंकि नाइन्थ से सेकंड है, पिता की बात सुनना, मानना, जीवन में हमेशा इनोवेटिव रहना, खुले रहना, आगे बढ़ते रहना, जीवन में एक्सपेरिमेंट करते रहना, नई नई चीजें करते रहना। यहाँ पे टेंथ हाउस में बैठा हुआ सन जो है, अपने आप को बांध के नहीं रखना ना कि हम इसी में बंध गए, हम ये काम कर रहे हैं, आज हम इससे ऊपर जाएंगे, इससे ऊपर जाएंगे, हमें ये करने की भी ताकत है। तो अपने आप को अवेलेबल रखना किसी भी काम के लिए, keep on innovating, experimenting. Tenth house में सन बैठा हुआ है, आपके लिए ये बहुत हैप्पीनेस का कारण बन सकता है। साइंटिफिक भी ऐसे लोग हो सकते हैं, कोई मेडिकल, कोई लॉ, कोई, कोई, कोई प्रोफेसर, कोई टीचर, कोई यहाँ पे, अ, मीडिया में किसी भी प्रकार के सिनेमा से रिलेटेड बहुत सारे लोग हैं मेरे दिमाग में ऐसे जो मैं जिसकी वजह से ये बता रहा हूं। तो टेंथ हाउस में बैठा हुआ सन आपको बहुत सारी एक्टिविटीज करने के लिए देता है साधन, जिससे कि आप अपने जीवन में डार्कनेस या depression को दूर कर सकते हैं। आप मेडिकल प्रोफेशन में हैं, आप लॉ प्रोफेशन में हैं, आप साइंटिफिक प्रोफेशन में हैं, आप एक्सपेरिमेंटिंग में हैं, आप इनोवेटर हैं, जीवन में नई चीज़ों को करने वाले, नई चीज़ों की तरफ बढ़ने वाले हैं। आप यहाँ पे बहुत अपने आप को depression से बाहर निकाल सकते हैं। गुड करियर, फैमिली, फादर, ये सब मैंने बताया, पोजीशन, रेपुटेशन, घर, परिवार, इन धर्म पे रहना, अच्छे कर्म करना, जो कहते हैं ना कि नहीं भैया कर्म हम अच्छे करेंगे, सीधी सी बात है, हमें गलत काम कोई नहीं करना है अपने जीवन में, ये उनके लिए सुख का साधन हो सकता है। यहाँ पे धार्मिक कार्यों में जुड़ना, सोशल कॉज में जुड़ना, किसी भी तरीके का, कोई सोसाइटी में रहते हैं, कोई कॉलोनी में रहते हैं, कोई कहीं रहते हैं, आप उनमें किसी प्रकार का कोई पदभार संभाल लीजिए, वो आपको हेल्प करेगा। इलेवेंथ हाउस में सन बैठा हुआ है, आप अपने depression को कैसे दूर कर सकते हैं? किसी भी प्रकार की से आप समझ लीजिए धन कमाना, eleventh house is of profitability, तो यहाँ पे आ जाता है देखिए धन कमाना, कुछ ऐसे लोगों के लिए काम करना जो पिछड़े हैं, किसी तरीके से वो नीचे स्तर पे हैं, उनको साथ में लाना, उनको पुल करना, उनके लिए काम करना आपके लिए हैप्पीनेस का साधन बन सकता है। धन, मित्र, भाई eleventh house is of friends also, हमारे मित्र कैसे रहेंगे वो हमको कभी depression से या डार्कनेस से ये बाहर निकाल सकते हैं।
बड़े भाई बंधु हमारे वो कर सकते हैं। हमारे जीवन में हम कितने लोगों के इन्फ्लुएंशियल लोगों के साथ मिलते हैं, हमारा ऐसा क्या काम है कि हम 20 लोगों से दिन में मिल लें, हमारा depression दूर हो जाएगा। चाहे हमारा काम हो, प्रोफेशन हो, हमारी कोई प्रॉफिटेबिलिटी चीज़ें हो, या हमारा कोई ऐसी अपना हॉबी हो जिसकी वजह से हम 20 लोगों के बीच में आए ही आए, हमारा depression दूर हो जाएगा। मान लीजिए ऐसे व्यक्ति का, अब उदाहरण के तौर पे मान लीजिए कि हम वीडियो बना रहे हैं, आप लोग देख रहे हैं, उसको सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, ज्ञान ले रहे हैं, तो कॉन्टैक्ट बन रहा है ना, कोऑर्डिनेशन बन रही है। इस प्रकार के हम काम करते हैं जहां पे हम 20 तरीके के लोगों के साथ नित्य कोऑर्डिनेट करते हैं। बहुत बढ़िया है आपके लिए। यहाँ आप उनको ज्ञान भी दे रहे हैं, समझ भी दे रहे हैं, सलाह भी दे रहे हैं, वो अपने जीवन में कहीं ना कहीं चेंज लेके आ रहे हैं, कुछ चेंज हो जाएंगे, उनका जीवन बढ़ जाएगा, उनके जीवन की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी। सन इलेवेंथ हाउस में बैठा हुआ है, आप पैसा कमाएं, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी आपके पैसे ही नहीं सिर्फ लोगों के लिए भी है भाई, उनके लिए भी अगर आप किसी प्रकार से प्रॉफिटेबल शो होते हैं तो ये भी depression दूर करने का तरीका है ना। इलेवेंथ हाउस में सन बैठा है, हमको पैसा आ जाए, वो तरीका है बस, उससे आप बड़े प्रसन्न हो जाएंगे। अरे चार लोगों को और पैसा कमाने का या उनका दुख दर्द तकलीफ दूर करने का अगर आप ऐसा कोई काम कर रहे हैं तो वो ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी है, वो आपका depression दूर करने में ज्यादा सहायक होगा। लोगों में सेवा कर रहे हैं, दान कर रहे हैं, पुण्य कर रहे हैं, ये सारी चीजें कई लोगों के लिए लग्जरी कंफर्ट ले रहे हैं, गाड़ी ले रहे हैं, मकान ले रहे हैं, बड़ा कहीं क्रूज पे जा रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, ये चीजें उनके लिए depression दूर करने का तरीका या डार्कनेस दूर करने का, कोई सोशल कॉज के लिए काम कर रहा है, कोई किसी चीज के लिए काम कर रहा है, कोई सेवा चैरिटी कर रहा है। देखिए इलेवेंथ हाउस में सन बैठा हुआ है, depression दूर करने के बहुत सारे तरीके हैं जैसे मैंने आपको बताए हैं। और उसमें से एक बात और भी मैं बता दूं, कभी भी इलेवेंथ हाउस में सन बैठा हुआ है, उदाहरण दे रहा हूं कि इतना खाना लीजिए अपनी प्लेट में जितना आप खा पाएं, वो वेस्ट ना हो, और ऐसा नहीं कि भर के बिल्कुल आपने उसको रख लिया और बाद में वो किसी के यूज का ना रहे, जिसके हो सकता था उसके यूज का भी ना रहे। दूसरों के लिए काम करिए, दूसरों को ऊपर उठाइए, दूसरों के लिए चैरिटी करिए, गुड वर्क करिए, सोशल वर्क करिए। ये सब आपको depression से दूर करने के, हैप्पीनेस क्रिएट करने के तरीके हैं। इंटरटेनमेंट की लाइन हो सकती है, किसी भी तरीके की स्टॉक, मनी, बिजनेस, ये सारी चीजें हो सकती हैं जो आपको, अ, depression से दूर करे ना। भाई, दोस्त, बंधु, वो तो मैंने आपको बताया ही बताया है, लेकिन यहाँ पे एक इंडिपेंडेंट रहना, खुली तरीके से रहना, ये भी आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके लिए depression को दूर करने से ना। ऐसा आदमी कोई बंधन में नहीं है, बड़े आज़ादी से रहता है अपने जीवन में।
कई बार वो जीवन में आनंद भी लेता है, स्पिरिचुअल भी है, वो उसके दोनों दो, दो फेसेस हैं उसके। सन इलेवेंथ हाउस में बैठा हुआ है, धर्म में भी बहुत आगे है और जो आनंद लेना है उसको उसमें भी बहुत ज़बरदस्त आगे है। टीचर है, मेंटर है, गुरु है, एक प्रोवाइडर है, लोगों को मदद प्रोवाइड करता है किसी भी तरीके से। इस तरीके का व्यक्ति हो सकता है। यहाँ पे व्यक्ति को अपने जीवन में धन वगैरह तो देखिए सब मिलता है, बट वो कितना अच्छा लोगों के साथ प्रेजेंटेबल है, कितना अच्छा होस्ट है, हमेशा जीवन में हैप्पीनेस की तलाश में रहता है, स्वतंत्र रहता है। ये सारी चीज़ें एक आर्टिस्टिक है, एक एंटरटेनमेंट वाला व्यू भी है उसके अंदर। ये सारी चीज़ें इलेवेंथ हाउस में बैठे हुए सन को रिप्रेजेंट करती हैं कि भाई इन चीज़ों के से आप जो है अपना depression या डार्कनेस जीवन की दूर कर सकते हैं। कोई राइटिंग में है अच्छा, कोई किसी चीज़ में, ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे आती हैं। एक उदाहरण जो मुझे याद आ रहा है वो एंजेलिना जोली जो हॉलीवुड की एक्ट्रेस है, उनका है इलेवेंथ हाउस में सन। ट्वेल्थ हाउस में सन बैठा हुआ है, किस प्रकार से ये आपके depression को दूर कर सकता है। देखिए ट्वेल्थ हाउस में बैठा हुआ सन को मरण कारक कहा जाता है, बट मैं नहीं मानता हूं उस चीज को। क्यों? क्योंकि मैं नहीं मानता हूं। क्यों? क्योंकि सन ट्वेल्थ हाउस में बैठा है तो foreign, creativity, artist, psychology, visionary, politics, किसी ग्लोबल में जाके अपना ब्रांड नेम बनाना, किसी भी प्रकार का मेडिटेशन, गुरु, टीचर, हीलर, कोई प्रिजन में काम कर रहा है, कोई जेल में काम कर रहा है, कोई हॉस्पिटल में काम कर रहा है, कोई पिछड़े हुए लोगों के साथ काम कर रहा है, कोई ऐसे लोगों के साथ काम कर रहा है जो समाज से हटे हुए हैं, कोई ऐसे लोगों के साथ काम कर रहा है जिसके मान लीजिए दो फेसेस हैं जिसके जीवन में, उसके दो फेसेस हैं, वो ऐसे लोगों के साथ काम कर रहा है जिनकी स्प्लिट पर्सनालिटी है लाइफ में, वो उनके लिए कुछ काम कर रहा है। कभी किसी का जीवन कुछ था, यहाँ पे चैरिटी, एनजीओ, वृद्धाश्रम, सारे सोशल कॉज ट्वेल्थ हाउस में आ जाते हैं, आप उनके लिए काम कर रहे हैं। खुद स्वयं में एक मेडिटेशन, योगा, चक्रा, बाहर ऋषिकेश जाके रह रहे हैं, हरिद्वार जाके रह रहे हैं, ये आपके हैप्पीनेस का साधन है। आप राइटर हैं, आर्टिस्ट हैं, क्रिएटिविटी में, एंटरटेनमेंट में कोई सानी नहीं है। यहाँ पे पैसे से संबंधित कोई बात नहीं है कि ट्वेल्थ हाउस में सन बैठा है आपके पास पैसा नहीं होगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बड़े-बड़े लीडर्स हैं आई नो, जिनके ट्वेल्थ हाउस में प्लूटन जो हैं रशा वाले, बुश, इन सबके ट्वेल्थ हाउस में सन बैठा हुआ है, देवर आप क्या हैं वो आप जान सकते हैं। इसीलिए ये नहीं है कि मरण कारक में सन बैठा हुआ है तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं यहाँ पे। हाँ, हमारी स्ट्रैटेजी क्या है, हम किसके लिए काम करना चाहते हैं, हमारा क्या विजन है, हम टीचर हैं, गुरु हैं, पॉलिटिक्स में हैं, हम हम हीलर हैं, डॉक्टर हैं, लॉयर हैं, लॉ में काम करना है, ग्लोबली काम करना है, फॉरेन में काम करना है, एक आर्टिस्ट है, एक एंटरटेनर है, हम क्या हैं, हमको जब ये पता चल जाएगा वो हमारे depression को दूर करने का तरीका भी पता बता देगा, साथ में हमको एक विजन भी दे देगा। लाइफ में ट्वेल्थ हाउस में अगर सन बैठा है, राइटर है, साइकोलॉजी है, साइकिक पावर्स है, इंट्यूटिव पावर्स है, मेडिटेशन है, astrology है, सब कुछ यहाँ पे ट्वेल्थ हाउस में बैठा हुआ सन जो है ऐसे व्यक्ति को depression से दूर कर सकता है। सेक्सुअल एंजॉयमेंट्स है, वो आनंद ले रहा है, बेड प्लेजर्स ले रहा है, वो भी उसके दूर करने का एक तरीका है, आनंद लेना यहाँ पे। लेकिन ट्वेल्थ हाउस वैसे भी काल पुरुष की कुंडली में मीन का है, तो आपको जो आनंद लेना है ट्वेल्थ हाउस में बैठे हुए सन का, डिसाइड कर लीजिए किसका लेना है। आपको इस दुनिया का ही आनंद लेना है या प्रभु के आनंद की तरफ भी ले जाता है, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में मीन राशि प्रभु के चरणों को शो करती है, हरि के चरणों को शो करती है। तो यहाँ पे आप depression को दूर करने में किसी प्रकार के इंटॉक्सिकेशन, शराब, ये तू में जाएंगे तो you will land up in jail, hospital और हेल्थ खराब हो जाएगी। यहाँ वो बात नहीं हो रही है। इसके पॉजिटिव aspects पे आप किस प्रकार से अपने जीवन में depression या डार्कनेसेस को दूर कर सकते हैं, तो ये सारे काम करके दूर कर सकते हैं। और यहाँ पे बैठे हुए प्लैनेट्स राशि बहुत इंपैक्ट डालेगी। कोई भी प्रश्न हो इस वीडियो से संबंधित अवश्य मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोशिश करूंगा उसका उत्तर आपको अवश्य प्रदान करूं। राधे राधे, जय श्री Krishna.